इस वक्त रात के 3 बज रहे हैं और Shambhu border पर इस वक्त हम मौजूद हैं। आपको दिखाना चाहेंगे कि एक तरफ हमने आपको लैविश कमरे दिखाए तो दूसरी तरफ हमने ट्रॉली में किस तरह से शेड बनाया गया है जिसमें किसान सोते हैं वो दिखाया। अब दिखाते हैं कि किसान कैसे एक ताल पट्टी लगाकर ज़मीन में सो रहे हैं भयानक ठंड में भी। और इसमें बहुत सारे बुजुर्ग किसान हैं, युवा हैं, जो इसी तरह से जो ये हाईवे आप देख रहे हैं Shambhu border का, ज़मीन में ही एक गद्दा बिछाया हुआ है और एक कंबल और अपने जो बैग हैं, जैसे देख सकते हैं कि इन्होंने बैग को अपना तकिया बनाया हुआ है। और इसी तरह से ये सभी ट्रैक्टर के ऊपर जो शेड लगाकर यहाँ पर सो रहे हैं। तो ये स्थिति है किसानों की कि इन्होंने एक तरफ तो खाने पीने के लिए तो अपनी तैयारियां की हुई हैं, लेकिन वे हर संघर्ष के लिए किसान तैयार हैं, चाहे ठंडी हो चाहे गर्मी हो, उन सभी चीज़ों के लिए इन्होंने अपनी पूरी तैयारी की हुई है। चाहे इन्हें ज़मीन में सोना पड़े और चाहे किसी भी स्थिति में इन्हें रहना पड़े, उसके लिए पूरी तरह से तैयार हैं। यही सामने की तरफ आप देखें तो यहाँ पर पानी का ये टैंकर है, इसमें पानी किसान जो है वो आसपास के गांवों से इकट्ठा करके लाते हैं, जहां पर दिन भर जब लंगर चलता है तो लंगर में पानी का इस्तेमाल होता है, लोगों को पानी पीने के लिए देते हैं या इनके इस्तेमाल के लिए। इस तरह से इन्होंने इस टैंकर को लाया हुआ है जो ट्रॉली से इन्होंने इसको जोड़ा हुआ है। देखिए आप, ट्रॉली के नीचे भी किसान जो हैं वो सोते हैं। तो ये स्थिति है इस वक्त Shambhu border की, जहां पर किसान किस स्थिति में सो रहा है वो हम आपको दिखाने की कोशिश करते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखें तो इन्होंने अपनी ट्रॉली के अंदर ही लाइट की व्यवस्था तक की हुई है। कई किसान इन्वर्टर का इस्तेमाल करते हैं या जो हाईवे पे जो खंभे जो लाइट लगी हुई है वहाँ से कनेक्शन इन्होंने इस तरह से लिया हुआ है। आपको लाइट हमने दिखा दी, लाइट कनेक्शन भी इन्होंने इन्हीं खंभों से आराम लिया हुआ है कि इनका मोबाइल चार्ज हो सके, ये अपने परिवार, अपने घर, अपने गांव, देश में बात कर सकें। तो ये कनेक्शन है जो इस पोल से लिया हुआ है। ये किसानों ने अपनी नई तरकीब ईजाद की है कि इन्हें किसी भी स्थिति में रहना हो तो उसके लिए इनको क्या कुछ तैयारियां करनी है वो तैयारियां करके इन्होंने रखी। जैसे कि इस ट्रैक्टर के ट्रॉली में देखें तो इन्होंने गद्दे को लगा दिया है और अंदर किसान सो रहा है कि जो बाहर की हवा है या कहें कि ठंड बहुत ज़्यादा रहती है, कोहरा हो जाता है कई बार, तो ये सब अंदर ना जा सके, जिससे कि किसान को ठंड लगे, उसके लिए भी इन्होंने पूरी व्यवस्था की हुई है। सुबह के इस वक्त 4 बज रहे हैं और इस वक्त हम मौजूद हैं Shambhu border पर। दिखाना चाहेंगे कि किस तरह से किसान ठंड में, ओस में और कोहरे में सो रहा है। अपनी तैयारियों को लेकर किसान ने आपको बता दें कि जो ट्रैक्टर और ट्रॉली है, ट्रॉली के ऊपर एक शेड बनाया गया है और शेड के अंदर गद्दे, बिस्तरे, तकिया, यहाँ तक कि पंखे का भी इंतज़ाम किसानों ने किया हुआ है कि अगर गर्मी पड़ने लगे दोपहर के वक्त जब धूप ज़्यादा होती है तो पंखे का इस्तेमाल कर सके। ऐसे में आप देखें कि किसान किस तरह से कंबल के अंदर सो रहा है, तो किसान के इसी ट्रॉली में खाने पीने की तमाम वो चीज़ें मिल जाएंगी। बोरे में आपको आलू, प्याज और इसके साथ साथ जो अनाज लेकर आए हुए हैं वो मिल जाएंगे। तो इसी तरह से अलग अलग ट्रॉलियों को शेड के तौर पर यहाँ पर पॉलीथीन से ढका गया है और पूरी बिस्तर लगाए गए हैं, गद्दे लगाए गए हैं। और इसी तरह से हम दूसरे अगर हिस्से में चलें और यहाँ पर आपको दिखाने की कोशिश करें तो यहाँ पर भी एक शेड बनाया गया है और इसी शेड में एक ट्रॉली में अगर बात की जाए तो तकरीबन 8 से 10 किसान आसानी से सो सकते हैं। और इन्होंने और इसी तरह से पूरी व्यवस्था करके यहाँ पर रखी। यहाँ तक कि जो गैस सिलेंडर है वो भी ट्रॉली में मौजूद है, बाल्टी हो या फिर ट्रैक्टर के लिए डीजल का इंतज़ाम हो, वो भी आपको साफ तौर पर यहाँ पर नज़र आ जाएगा। किसानों ने पूरी व्यवस्था करके अपनी रखी हुई है कि उन्हें किसी भी तरह की कोई तकलीफ़ ना हो। एक कहें तो उनके लिए ये ट्रैक्टर और ट्रॉली घर के जैसा है, जहाँ पर घर में लोग एक शेड में रहते हैं, उसी तरह से किसान भी एक अपने घर नुमा इस शेड में है। हम कैमरामैन से कहेंगे यहाँ पर आएँ, किसान हैं, हमसे बात करेंगे। आपने पूरी इस ट्रॉली को एक घर जैसा आप सभी ने बना दिया है, इसमें क्या कुछ व्यवस्था आप लोगों ने की है
क्या घर में तो घर बनाया पूरा अपना के ट्राली में।
ट्रॉली के अंदर? क्या क्या है इसके अंदर जानना
इसके अंदर खाना दाना है अपना, रहने के बैठने के लिए जो भी है, खाने पीने वाला माल सब कुछ है, लीड़ा कपड़ा है, बैग है।
बिस्तर तक के गद्दे और ठंड ठंड
हाँ, बिस्तरे तक अपना पूरा, ठंडी नहीं लगता, पूरा रूम बना है अपना, कोई बात नहीं, घर ही बना अपना घर है।
पूरा रूम बना है
और सड़कें हैं, घर ही अपना, जितना चेर रहेगा घर ही बैठे हैं, घर ही अपना।
जी। तो ये किसानों का घर है, जैसा कि चाचा बता रहे थे, ये किस घर नुमा पूरा बनाया हुआ है।
हाँ ठीक।
इसी तरह से आप देखें कि ये रोड का एक हिस्सा है जहाँ पे ब्रिज पर इस वक्त हम मौजूद हैं। रोड के दूसरे हिस्से में भी इसी तरह से <coughs> ट्रैक्टर ट्रॉलियां हैं, यहाँ तक कि जो पानी के टैंकर हैं वो भी रखे गए हैं कि पानी इनके लिए कम ना पड़े। पानी की व्यवस्था की गई है, खाने पीने की, अनाज की तमाम व्यवस्थाएं करके किसानों ने रखी हुई है। और इसी तरह से तकरीबन 10 किलोमीटर तक दोनों हिस्सों में हज़ारों की संख्या में, किसानों के मुताबिक 6000 से ज़्यादा ट्रैक्टर ट्रॉलियां इनके पास मौजूद हैं। और ख़ासतौर पर मनोरंजन के लिए अगर बात की जाए तो ट्रैक्टर में म्यूज़िक सिस्टम भी लगाए गए हैं कि जो युवा किसान है वो अपने गाने सुन सके, बुजुर्ग किसानों के लिए भक्ति गाने जो होते हैं वो अरदास कर सके। तो ये व्यवस्थाएं किसानों की तरफ से की गई हैं। कैमरामैन दीपक के साथ दीपक दुबे, News 24।